पंडित अने वैशल शा निर्मित गुजरात ने फिल्म फक्त महिलाव माटे आजे रिलीज थाई आ फिल्म मा याश सोनी अने दीशा जोशी लीड रोल मा जुआ मल्या पड़ फिल्म नी साउथी मूटी वाते चे के बॉलिवूड ना महानायक अमिता बच्चन नो केमियों गुजरात नी अर्बन मुवी विविद सबजेक्ट साथे स्क्रीन पर धूम मचावी रहे चे ने वामा केमिता बच्चन साहिब द्वरा आ मुवी मा गुजराती डबिंग पन करवा मा आवी चे तो मुख्य भूमी का मा याश सोनी जैनिस थोड़क समय मा ज बीजी आ गुजराती मुवी स्क्रीन पर धूम मचाव चे मुवी ना कॉंसेप निवाद करिये तो एककच घर मा बैसी बैथी वधू महिलाओ हाई चे तो पुरुष्टिक केवी केवे समस्या उननों सामनों करवो पड़े चे ते आ मुवी मा दर्शावा मा आवी चे स्टोरी ने सामली त्यारे गणा बदा नामोंनी चर्चा करता था कि अमारा जे सेंट्रल केरेक्टर चे चिंतन चिंतन ना फादर तरीके अमारे कोईने कास करो तो जे मा एक नानों फ्रेंडली अपिरेंस नी जरूर अती तो गणा नाम वीचार रहा है हमारा डारेक्टर अने मारी साथ प्रोड्यूसर चे वाईशले अपने पची चले मनेकर वीचार रहा है हो कि हमा बच्चन से भावे तो क्यों तो बद्दाने आइडिया खुब गभी गयो और प्रॉब्लम है तो कि बच्चन से हाप आठ शेक नहीं अने बीजोतों के बच्चन साथ गुजाती बोली शेक से के नहीं और आइटिंक सक्सेस्फुली अमें इमने मनावी शेक्या ए बहुज सौर्टेट मारस चे ए कदा बाकी ना क्यारेक्टर्स तमने वधरे कॉमिक का तो क्रेजी देखा शे ने हां सौर्टेड अने एक रेग्यूलर छोकरी छे जने छेने लाइफ थी बहु बदा एक्सपेक्टेशन ना थी पड़ेना जे अमुक वस्तों चे के आटलो आटलो थाहू जो ये लाइफ मा एना विशे चिंतन ने काया करे छे के आटलो मने अटलो तो जो ये लाइफ मा ए तो ये डिमांड जी आप करी रहा छे ये वानवावे छे कि आ काम तो इम्नूच चे पन यू न थी मने मने परस्नली यू लागे छे कि एक पुरुषे तरी ने खाली सांभड़ों ने इपन समझवानी जोरुषे आवे अने आ स्टोरी अने आ कथा में एटलेज लखी छे एंड आफ्टर वाचिंग इस फिल्म आम रिली शूर दाग मेल्स मा काईख चेंग आऊसा रस्टिंग वाचे जे फिल्मा ने खाल आऊसे के शेनो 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 सर्प्राइज से फ्रस्रेशन जे के शूचे एबू सहज निता वारता मा जोड़ा ही गाऊचे एवन दो एनी पासे बार्दान जे तो ये